ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में संस्थान की तरफ से आए गए कुछ इम्पॉर्टेंट न्यूज़ एंड अपडेट्स के बारे में जानेंगे। साथ ही तिरुमला में अभी वेदर की स्थिति क्या है, रश कैसा है और bramhamahotsav जो कि अक्टूबर 4 से लेकर अक्टूबर 12 तारीख तक रहेगा उसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है उसके बारे में भी जानेंगे। तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले जान लेते हैं कि संस्थान के तरफ से कौन सा इम्पोर्टेंट न्यूज़ एंड अपडेट्स अभी आया है। संस्थान ने ये क्लियर किया है कि अक्टूबर 8 को गरुड़ सेवा मनाया जाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेवा माना जाता है bramhamahotsav के दौरान। उस समय कुछ रिस्ट्रिक्शंस को रखे गए हैं, जैसे कि टू व्हीलर का पूरी तरह से उस समय बैन कर दिया गया है आना जाना, यानी अक्टूबर 8 को टू व्हीलर से आप तिरुमला नहीं जा सकते हैं। ये इसलिए क्योंकि गरुड़ सेवा में बहुत ज़्यादा रश होने की संभावना है। बहुत सारे स्टेट से खास गरुड़ सेवा देखने के लिए लोग आते हैं, क्योंकि ये मान्यता है कि जो भी गरुड़ सेवा में भगवान श्री Venkateshwara Swamy को विराजमान होकर उनकी शोभा यात्रा देखते हैं, उनका जीवन सफल हो जाता है, उन्हें मुक्ति मिलती है, साथ ही उनके जीवन में जो कठिनाइयां हैं वो दूर हो जाती हैं। ऐसी बहुत ही मान्यताएं हैं गरुड़ सेवा के दिन। इसीलिए संस्थान इस चीज को देखते हुए अक्टूबर 8 को बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस तिरुमला में रखने वाला है। फॉर एग्जाम्पल, पार्किंग की स्पेस भी कम हो जाएगी, इसीलिए पार्किंग के स्पेस को भी टू व्हीलर्स और फोर व्हीलर्स की पार्किंग के स्पेसेस को bramhamahotsav में बदला जाएगा। जैसे कि कुछ स्पेसेस को यूज किया जाएगा tirupati में, जैसे कि अलिपिरी लिंक बस स्टैंड के पास में two wheelers and four wheelers को रखा जाएगा। साथ ही विनायक नगर क्वार्टर्स के पार्किंग स्पेस को यूज किया जाएगा। इस तरह से बहुत सारे स्पेसेस को यूज किया जाएगा tirupati में। मेडिकल स्टाफ को बढ़ाया जाएगा, सिक्योरिटी को बढ़ाया जाएगा, चाइल्ड टैगिंग को यूज किया जाएगा, यानी हर बच्चे के हाथ में टैग्स लगाए जाएंगे। इसके साथ साथ ttd ने ये अपील की है कि जो लोग खासकर अक्टूबर 8 को आ रहे हैं, मैक्सिमम कोशिश करें कि वो एपीएसआरटीसी के बसेस को यूज करें, जिससे कि सेफ्टी बने रहे, घाट रोड में आने में कोई दिक्कत ना हो और रश की वजह से जो कंजेशन होता है वो भी कम हो जाए। साथ ही बहुत सारे चेंजेस लगेज काउंटर्स को लेके आने वाले हैं। मैक्सिमम अन्न प्रसादम केंद्र को रखे जाएंगे। इसके साथ साथ इंफॉर्मेशन सेंटर्स को बढ़ाए जाएंगे। जैसे जैसे इंफॉर्मेशन आते जाएंगे bramhamahotsav के दौरान चैनल में आपको सारे अपडेट्स मिलते जाएंगे। इसके साथ साथ तिरुमला में अभी रश जारी है। अभी भी धर्म दर्शन यानी बिना कोई टिकट के जो लोग दर्शन करने के लिए जा रहे हैं लाइन में, उन्हें 24 घंटे लग रहे हैं। बहुत लंबी लाइन है, सारे कंपार्टमेंट्स भर चुके हैं और एंट्री पॉइंट से लगभग 1-2 किलोमीटर दूर तक लाइन देखी जा रही है। तो जो लोग अभी जा रहे हैं बिना टिकट के, वे ध्यान दें कि उन्हें ऑफलाइन टिकट लेकर ही चलना है। किसी न किसी तरह से आप ऑफलाइन टिकट ले लें, काउंटर्स में जल्दी पहुंचे। अगर आपको उस दिन का टिकट नहीं मिल रहा है तो उस दिन tirupati में स्टे करें, अर्ली मॉर्निंग जल्दी उठें और फिर से काउंटर में लगकर offline tickets ट्राई करें। इसके साथ साथ tirumala में वेदर अभी बिल्कुल साफ है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आशा करती हूँ ये सारे इन्फॉर्मेशन आप ध्यान में रखेंगे। साथ ही tirumala में जो अभी कंट्रोवर्सी चल रही है, सारे न्यूज़ चैनल्स में लोग विचलित हैं, परेशान हैं। यहाँ पे मैं बताना चाहती हूँ कि दो पॉलिटिकल ग्रुप्स के बीच में जो लड़ाई है उसके बीच में हमें नहीं फंसना है। जब तक एलिगेशंस प्रूव नहीं होते हैं लड्डू की क्वालिटी के ऊपर, तब तक हमें परेशान नहीं होना है। पॉलिटिकल ग्रुप्स का काम ही है एक दूसरे के ऊपर आरोप और प्रत्यारोप लगाना, तो इस बीच में हमें नहीं फंसना है। हमें सिर्फ भगवान के दर्शन पर ध्यान देना है और शांति से दर्शन करके आ जाना है। आशा करती हूँ ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे होंगे। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छे लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।